अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back. 48 laws of power का law number 3, conceal your intentions. हमेशा अपने इरादों को छुपाना सीखें। और हमारी आज की यूथ सबसे बड़ी गलती ही यही करती है कि वो अपने इरादों को छुपाना नहीं जानते। आप कोई भी बाइक लेने वाले हैं, गाड़ी लेने वाले हैं या आपका कोई भी प्लान है, सबसे पहले आप अपने दोस्तों को या दूसरे लोगों को बताने की गलती कर देती हैं। अगर आप लोगों को ऑफ बैलेंस और अंधेरे में रखेंगे तो वो कभी भी आपके एफर्ट्स के ऊपर अटैक नहीं कर सकेंगे। आपने कहावत सुनी होगी कि हाथी के दांत खाने के कुछ और, दिखाने के कुछ और। याद रखिए, ये लॉ हमें यही बताता है कि अपना नेक्स्ट मूव आप क्या करने वाले हैं और कब करने वाले हैं, आपके साय को भी नहीं पता होना चाहिए। इस मतलबी दुनिया में किसी पर भरोसा करने की गलती ना करें। Confuse them with your silence, burn them with your smile and kill them with your success. हमेशा अपने शो डोंट टेल वाली टेक्निक को फॉलो करना है। आपने अपनी किसी भी चाल का ऐलान नहीं करना जब तक आप उसको चल ना दें। याद रखिए, grow in silence, only speak when it's time to say checkmate. ये लॉ हमारी लाइफ के हर एक पहलू में अप्लाई होता है, रिलेशनशिप में, पॉलिटिक्स में, हिस्ट्री में, इवन के बिजनेस में भी। हमारी सोसाइटी में जो शरीफ और इनोसेंट लोग होते हैं वो किसी को भी अपना समझकर अपनी हर एक बात शेयर करने की गलती कर देते हैं, लेकिन आगे चलकर यही चीज उनके लिए कितनी ज्यादा खतरनाक साबित हो सकती है, इस चीज का उन्हें भी अंदाजा नहीं होता। हर इंसान का अपनी जुबान पर कंट्रोल नहीं होता। याद रखिए, अगर आप अपनी बात दोस्तों को भी बताते हैं तो दोस्तों के भी तो आगे दोस्त होते हैं ना। इस पूरी दुनिया में हर इंसान पावर कमाना चाहता है और लाइफ में हमेशा जंग हो या फिर पॉलिटिक्स, जीतेगा वही जो फरेबी होगा और जो शातिर होगा। हमें बचपन से एक चीज सिखाई जाती है कि आपने हमेशा ऑनेस्ट ही रहना है। अगर आपने इस दुनिया से डील करना है तो आपको थोड़ा फरेबी होना पड़ेगा और पावर हासिल करने के लिए आपको हमेशा लाइन क्रॉस करनी पड़ती है। याद रखिए, लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप लाइफ में किन चीजों को फेस करते हैं, किन मसाइल से निकल कर आगे आते हैं। लोग आपके साथ तभी आते हैं जब आप अपने मकाम पर पहुंच जाते हैं। आपकी कम अकली की सबसे बड़ी अलामत यह है कि लोगों को अननेसेसरी इंटरटेन करना बंद करें। हर चीज को डिमांड एंड सप्लाई पे रखें ना। और दुनिया में रिस्पेक्ट उसी की होती है जिसके पास पावर है, जो या तो किसी का कुछ बिगाड़ सकता है या फिर किसी का कुछ सुधार सकता है। यानी दो चीजें, फियर एंड रिस्पेक्ट। अगर आप इन दोनों चीजों पर कंट्रोल पाना चाहते हैं और लोग आपको आसानी से जज ना कर सकें तो आपको अपने इरादों को छुपाना पड़ेगा। इस लॉ के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं जो इस लॉ को बेहतर तरीके से एक्सप्लेन करने में हेल्प करेंगे। Number 1, keep people off balance. खुद को हाइड करके रखें, सामने वाले इंसान को यह समझ नहीं आनी चाहिए कि आप क्या करने वाले हैं, कि आपके हर एक एक्शन के पीछे आपकी असल इंटेंशन क्या है। अगर किसी आदमी को इस बात का पता ही नहीं है कि आप क्या, कब और क्यों करने वाले हैं तो वो आप पर कभी भी अटैक नहीं कर सकता। आपको उन्हें एक रॉन्ग ट्रैक दिखाना होगा और उस ट्रैक के ऊपर आपने धोखे का एक स्मोक फैला देना है। देखिए, ये लॉ आपको काफी ज्यादा मैनिपुलेटिव लगेगा और जब तक उनको पता चले कि इसके पीछे की आपकी असल इंटेंशन क्या थी तो आप बहुत आगे निकल चुके होंगे। इसीलिए तो कहते हैं कि शरीफ लोगों से दो कदम दूर और शातिर लोगों से दो कदम आगे। ये कोई बुरी चीज नहीं है, लेकिन आज के दौर में हमारी दुनिया ही कुछ इस तरह से बन चुकी है कि आपको अपने आप को शातिर बनाना पड़ेगा। देखिए, ये लॉ आपको पावर हासिल करने के लिए बताए जा रहे हैं। अब आप इनको किसी पर अटैक करने के लिए यूज करते हैं या फिर अपने डिफेंस के लिए यूज करते हैं, वो आप पे है। ये लॉ आपके लिए इसलिए जरूरी है कि आपको कोई भी बेवकूफ ना बना सके। किसी के अटैक से बचने से पहले आपका अपना डिफेंस मैकेनिज्म तैयार होना चाहिए। इस लॉ को हम बहुत ही इंटरेस्टिंग रियल लाइफ एग्जाम्पल से समझते हैं। नंबर वन, पॉलिटिक्स। आपने रिसेंटली शायद एक मूवी देखी होगी ओपनहाइमर, जिसमें एक न्यूक्लियर वेपन किस तरीके से बनाया गया उसकी पूरी स्टोरी बताई गई, किस तरह से उन्होंने अपने न्यूक्लियर वेपन को तैयार किया और हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर अटैक किया। इससे इतनी बड़ी चेंज आई और अमेरिका के पास न्यूक्लियर वेपन आ गया और अमेरिका कभी भी नहीं चाहता था कि ये पावर किसी और के हाथ लगे, लेकिन सारी दुनिया को अपने लाले पड़ गए कि किस तरह से हम भी न्यूक्लियर वेपन बनाएं और हर कंट्री अपनी इस कोशिश में लग गया कि किस तरह से न्यूक्लियर वेपन को तैयार किया जाए, जिसमें हर कंट्री जिसने भी न्यूक्लियर वेपन बनाया सैटेलाइट से बच बचा कर और छुप छुपा कर ही बनाया, क्योंकि कोई भी पावरफुल कंट्री नहीं चाहता कि कोई और ये वेपन तैयार करे और उसके मुकाबले में खड़ा हो जाए। अब जिस भी कंट्री ने अपने आप को एटॉमिक पावर या फिर न्यूक्लियर वेपन तैयार किया तो उसके पास अपना एक डिफेंस सिस्टम मजबूत हो गया, उसके ऊपर कोई भी अटैक करने से पहले दो बार जरूर सोचेगा। एग्जाम्पल नंबर टू, रिलेशनशिप्स। अपने फ्रेंड सर्कल में अपने दोस्तों को भी अपनी इंटेंशंस ना बताएं। और ये लॉ हमें ये चीज भी एक्सप्लेन करता है कि अपने रोमांटिक रिलेशनशिप में अपने पार्टनर को भी उतनी ही इंफॉर्मेशन दें कि वो आपको कंट्रोल ना कर सके। इंसान को हमेशा दो चीजों की उम्मीद रखनी चाहिए, धोखा और मौत। इस दुनिया में बनाए गए जितने भी करीबी रिश्ते हैं वो आपकी पीठ के अंदर कभी भी खंजर घोंप सकते हैं। और थर्ड एग्जाम्पल, अगर हम हिस्ट्री की बात करें, अगर आप तारीख के थोड़े पन्ने पलट कर देखें तो आपको इस चीज का पता चलेगा कि जितनी भी बैटल्स हुई हैं उनमें अटैक ऐसी जगह से किया गया है जिसका उन्हें ख्वाब ख्याल भी नहीं था, और या फिर रात को किया गया है। सामने वाली पार्टी को ये पता भी नहीं होता था कि क्या, कब और कैसे होने वाला है हमला। इसीलिए ये लॉ हमें सबसे बड़ा सबक यही सिखाता है कि हमेशा अपने इरादों को छुपा के रखें और लोगों को अंधेरे में रखें। आज के लॉ में बस इतना ही। Don't forget to like and subscribe. मिलते हैं आपसे अगले लॉ में।